गंदे का रस निकाल कर हर महीने 30,000 से लेके 60, 70 या 1 लाख रुपे तक की कमाई कर सकते हैं ये मशीन और कच्चा माल खरिदने के लिए कंपनी के नाम, मोबाइल नमबर, कॉंटेक नमबर हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है वहें से आप बहुत ही आसानी से इस मचिन को खरिद सकते हो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर टिक करें और और नोटिपिकेशन पर टिक करें ताकि आप हर रोज बिजनेस के नए नए वीडियो देख सकें नमस्कार दोस्तों, आज हम घंडे का रस निकलने का बिजनेस के बारे में जानेंगी इस बिजनेस के लिए आपको शुगर मेकिंग मसीन परचीस करना पड़ेगा और ये मसीन अलग-अलग तरह के होते है जैसा कि मैन्यवाली मसीन, आटोमेटिक मसीन जो अपने आप चलती है सोलर पावर से चलने वाली मसीन, बैटरी से चलने वाली मसीन, जनरेटर से चलने वाली मसीन, आटो रिक्षा में सैट हो जाए ऐसा मशीन इस तरह के गन्यकारेस निकलने का अलग-अलग मशीन होते है दोस्तो मैन्योली मशीन जो अपने हाथों से चलाया जाता है या तो छोटी सी मोटर से भी चलाया जाता है लेकिन दोस्तो ये मशीन चलाने में बहुत ही मुश्केली होती है क्योंकि दोस्तो ये बुरा मशिन ओपन होता है इस मशिन में हाथ पीज जाने का डर रहता है और हाथ में जखम भी लग सकता है लेकिन दोस्तों आज हम एक ऐसा मशिन देखेंगी जिसमें आपको किसी भी तरह का जखम नहीं लग सकता है ये पूरा बोडी में होता है और दोस्तों इस मशिन को बहुत ही तो आराम से いました अब चला सकते हो तो दोस्तों हम मिलेंगे दक्षेज भाई से और घंडे का रस्首 निकलन का इस मशीन की पूरी जानकारी हम देखेंगी नमसकार डक्षेज भॉए दक्षेज भाई हमें असो बता है कि इस मशीन से हम घंडे का रस favormä क्यासे सकते हैं और गंडे का रस का मिद्ने सम कैसे कर सकते है यह शुगर केंग मशीन है यह आपको इसको वन टाइम ही हमदर डालना है जलना एक बार आप डालो के वह यहां से रस निकल जाएगा सेकेंड आपको इसके से रस नहीं दिन देगा यह जादा सथ आउट्वेट वाले जो रहते है इसको जादा यूस्पूल रहता है और जिसका कोई रेस्टोरंट या ऐसा को जो बात कर सके उसके लिए जी यूस्पूल है वोड़का ली ऐससमे आता है यह अप्रोक्सिमेटी आपको और आवर एक गण्टे में से कम सौसे देश्टोग्लास गण्यका जोस आपको निकाल देए दोस्तो यह मशीन बहुत ही काम आए हम हर चौराय के देखते हैं कि कई ना कई हमें गण्यका रसा में बिलता है दोस्तो जब आप इस मशीन को परचिस करोगे तब आपको इस मशीन का सर्विसिंग और मेंटेनेंस सिखा निया जाएगा आप इस मशीन को कैसे साफ सफाई कर सकते हो वो भी आपको सिखा निया जाएगा ताकि आपका मशीन लंबे समय तक बिगड़े नहीं और आसानी से आप इसे चला सकी दोस्तो यह बिजनिस करने के लिए आपको सरकार का FSAI का लाइसंस यानि की फूर का लाइसंस भी आपको लेना पड़ेगा दोस्तो यह बिजनिस अगर आप छोटे से मेज पर करना चाहते हो तो दोस्तो आपको सरकार का GST का लाइसंस लेना नहीं पड़ेगा लेकिन हाँ आप यह बिजनिस बहुत बड़े बेश पर करना चाहते हो तो आपको सरकार का GST का लाइसंस भी आपको लेना पड़ेगा इस गन्ने का रस निकालने का बिजनिस का raw materials के बारे में हम जानेंगी यानि के कच्चा माल किस त 2 नमबर लिम्बू 3 नमबर नमक या मसाला काच के ग्लास गन्ने का रस निकालने का machine इस तरह के raw materials होता है दोस्तों गन्ने के रस निकालने के बिजनिस का कुल खर्च की बात करें तो कच्चा गन्ना जो 100 किलो की 300 रूपिय में मिलता है ये किलो लिम्बू का खर्च 50 रूप होता है दोस्तों नमक और मसाला अपने हिसाब से पर्चिस करें काच के ग्लास एक ग्लास का 10 रूपिया होता है अगर आप 10 ग्लास खरीद होगे आपको 100 रूपिय में पड़ेगा दोस्तों गन्ने का रस निकालने का machine manually machine 5000 से लेके 10 या 15,000 तक के होती है दोस्तों लेकिन आपको काम किस तरह का करना है उसी तरह से आप गन्ने का रस निकालने का machine आप खरी दी सकते हो गन्ने का रस निकालने का business की कमाई की बात करें तो एक लिटर गन्ने का रस निकालने का cool खर्च सब मिला कर 50 रूपिय तक का होता है और इसे आप 200 रूपिय में बजार में बेच सकते हो यानि कि एक लिटर गन्ने में से आपको 500 रूपिय की कमाई कर सकते हो अगर आप पूरे दिन में 20 किलो गन्ने का रस निकल सकते हो तो आपको पूरे दिन में आप 3,000 रुपे की कमाई कर सकते हो और इसी तरह से आप काम करते रहे तो महिने में 90,000 तक की कमाई कर सकते हो दोस्तों ये तो हमारा एक अंदाजा है आपका बिजनेस किस एडिया में है किस राज्य में और आप काम किस तरह करते हो उसी तरह से आप इस बिजनेस में खर्च और कमाई कर सकते हो तो देखा दोस्तों इस तरह से बहुत ही आसानी से हम घंडे का रस निकाल कर हर महिने 30,000 से लेके 60, 70 या 1,000,000 रुपे तक की कमाई कर सकते है दोस्तों अगर आपको ये घंडे का रस निकालने का बिजनेस आपको करना है तो आपको शुगर मेकिंग मसीन परचिस करना पड़ेगा और हमने इस कमपनी का नाम, मोबैल नमबर, कॉंटेक नमबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है तो वही से आप इस कमपनी के मालिक को मिल सकते हो और गंडे का रस निकालने का बिजनेस आप शुरू कर सकते हो इस वीडियो में हमने आपके सभी सवालों के जवाब देने की कोशिश की है लेकिन अगर आपको कोई भी सवाल हो तो हमें कॉमेंट कर सकते हो हम आपके सवालों का जवाब जरूर देंगी नहीं तो आप निचे डिस्क्रिप्छिशन में एक application का लिंख दिया हुआ है तो आप उस application को डाउनलोड करें उस application में हमने इस business के सभी सवालों के जवाब दिये हुए है तो वही से आपको कोई भी सवाल का जवाब आपको मिल सकता है ये बिजनेस की बहुत ही डिटेल में हमने जानकारी दी है तो वही से आपका कोई भी सवाल का जावा आपको मिल जाएगा और ये बिजनेस आप बहुत ही आसानी से आप कर सकोगी ये जानकारी आपकी थोड़ी से भी काम में आई है तो आप हमारी मदद कर सकते है जिसके लिए हम नीचे डिस्क्रिप्शन में एक अप्लिकेशन का लिंक दिया हुआ है तो उसे अप्लिकेशन को डाउनलोड करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और दोस्तों अगर आप कुछ दान करना चाहते हो तो हमने इस डिस्क्रिप्शन में एक नमबर दिया हुआ है तो वहीब से आप हमें कुछ दान भी कर सकते हो दोस्तों इस वीडियो में बस इतनी ही जानकारी हमने दी है तो हम मिलते हैं अगले वीडियो में आपके लिए कुछ नया बिजनिस लेकर तब तक के लिए नमस्कार और हाँ आप अपने माबाप की सेवा करें